हेलो एंड वेलकम टू माई चैनल आज हम बात करेंगे कैसे जिरोधा इंडिया का सबसे बड़ा डिस्काउंट ब्रोकर बना और कैसे एड़र्टिस्मेंट के बिना ग्रो कर रहे हैं हम सब जानते हैं कि जिरोधा एक बहुत बड़ी स्टॉक ब्रोकर कंपनी है जिसके एक क्रोड से ज्यादा यूजर है और जिसमें से 70 लाख एक्टिव यूजर है हलंकि ये किसी को जोईनिंग फीस भी नहीं देते और किसी को रैफरल कोड भी नहीं देते या उनको रैफरल की कोई अमाउंट नहीं देते हैं फिर भी इतने एक्टिव यूजर किसी और डिस्काउंट ब्रोकर के नहीं है इससे पहले कि हम ये जानें कि कैसे ये इतने बड़े बनें इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि निती जी ने कैसे इसकी सुरुवात की इसके लिए हमें 12 साल पीछे नहीं बलकि 25 साल पीछे जाना पड़ेगा यान कि 1997 में जब मेरी उमर एक साल थी और नितिन जी की उमर लगबग 17-18 साल रही होगी कोले में जाकर उनको पता चला गए ट्रेडिंग से भी इंकम की जा सकती है हर कोले स्टूडेंट जानता है कि पोकेट मनी हमेशा कम पड़ जाती है इसलिए इन्होंने ट्रेडिंग स्टार्ट की और सीखने लगे और वहां से थोड़ी बहुत इंकम जनरेट होनी स्टार्ट हो गई फिर आया 2001 में मार्केट क्रेस और नितिन जी लगबग बैंक करफ्ट हो गए थे इसके बाद 2001 में इन्होंने एक कोल सेंटर जोइन किया वहां पे उनको आठ जार उपे सैलिवी मिलती थी नाइट में एक कोल सेंटर में काम करते थे और दिन में ये ट्रेडिंग करते थे तीन-चार साल बाद एक दिन ये जिन में थे और वहां पिनको एक ट्रेडर मिला इन्होंने उनको अपना portfolio account दिखाया और उन्होंने का अरे वा, मेरा भी portfolio handle कर लो, वहाँ से इनका career start हुआ पहले 2-4 दोस्तों के account को handle किया, उसके बाद इन्होंने reliance money में as a sub broker काम किया वहाँ पर इन्होंने बहुत से लोगों का portfolio बनाया और वहाँ से market को समझा 2008 के market crash में भी इन्होंने काफी income generate की क्योंकि तब तक ही समझ चुके थे कि गिरते वे market से पैसा कैसे कमाया जाता है इन्होंने 2009 तक सब broker का काम किया और साथ में trading भी चलती रहती थी इस दुरान उन्होंने 4-5 साल के अंदर करीबन 10-12 brokers को change किया और उन 10-12 brokers में इनको एक कमी लगी क्योंकि उस टाइम लगब सभी brokers सेम वही पुराना system यूज़ कर रहे थे और इंडिया में तब तक internet की शुरुआत भी हो चुकी थी इसके बाद इन्होंने एक trading related एक blog भी start किया था वहाँ पे भी अच्छा traffic आना start हो गया था उन लोगों ने भी कहा कि एक अच्छा platform होना चाहिए जहां पर हम अच्छे से trading कर सकें तो इसके बाद इन्होंने सोचा कि अब time आ गया है खुद का कुछ करने का और इन्होंने 2010 में 0-10 को start किया 0-10 का असली मतलब है 0 यानि कि 0, 0-10 का मतलब no barriers यानि 0 barrier in your investment journey लोगों को यह लगता है कि 0 ने 2010 में start किया था लेकिन उनको जो पीछे की 13 साल की journey है वो कोई नहीं देख रहा इनका main vision है low cost और transparency का और यह चाहते हैं कि इंडिया में ज्यादा से ज्यादा लोग invest करें क्योंकि US के अंदर 50% लोग invest करते हैं लेकिन इंडिया में यह सिर्फ 2-3% ही है इसका main reason है financial literacy यहाँ पर लोग real estate और gold में invest करते हैं stock market को तो लोग gambling समझते हैं इंडिया में अब लोगों को समझ में आने लगा है कि stock market कोई बड़ी top नहीं है इसको भी हम सीख के अच्छे से as a business कर सकते हैं जिरो धाने low cost और transparency को इस तरह अपलाई किया कि अगर आप कोई भी कितनी भी बड़ी trade कर रहे हो आपको सिर्फ 20 रुपे या 0.1% जो भी कम हो उतना brokerage charge देना पड़ेगा और साथ ही इन्होंने transparency के लिए एक excel sheet से calculator बनाया जहां पर आप अपनी total trades यान की एक trade हो या दस trades हो उसमें कितना खर्चा आएगा वो ये पहले बता देते थे बाद में कोई extra charging एड नहीं करते थे इस वज़े से इनका product पसंद किया जाने लगा अब बात करते हैं इन्होंने कैसे बीना funding के इतना बड़ा platform start कर दिया था starting में ये भी अपने VCs के पास गये थे यानि venture capital के पास गये थे और fund raise करने के लिए गये थे लेकिन इनको कहीं भी funds नहीं मिले थे इसके बाद में इन्होंने खुद से ही start करने की सोची तो जब starting में नितिन जी ट्रेडिंग करते थे तब उन्होंने 2009 तक लगभग 1.7 क्रोड रुपे कमा लिये थे उस टाइम NSE ने एक scheme launch की थी कि जो भी broker उनके पास आएगा उसको NSE का technical platform free में इसूस करने को मिलेगा इसके लिए डेड़ क्रोड की refundable fees भी थी और नितिन जी को ये opportunity अच्छी लगी उन्होंने डेड़ क्रोड रुपे जमा करवाए और वो platform ले लिया और बाकि जो 20 लाख बचे थे उससे इन्होंने अपना office और office के सारे instrument भी ले लिये थे सिर्फ office खोलने से कुछ नहीं होता उसके back end में एक software भी चाहिए होता है उसके लिए एक चैने की firm थी उन्होंने इनको कहा कि आप हमारे software की beta testing कीजिए और हम आपको एक साल तक software फरी में दे देंगे इन्होंने उस beta testing को किया और इनको एक software फरी में एक साल के लिए मिल गया फिर इन्होंने के website बनवाई जिसका total खर्चा सिर्फ 16,000 रुपे था और पहले ही साल में ये profitable हो गई और इन्होंने अपनी profit को company की growth में लगाया और आज ये इंडिया के number one stock broker बन गए है इन्होंने सब से पहले अपनी user interface को काफी simple रखा ताकि अगर कोई नया बंदा भी trading करने आ रहा है तो उसे सब्सक्राइब आना चाहिए कि हो क्या रहा है इसके बाद इन्होंने अपना वर्ट सीटी platform लॉंच किया जहां पर आप stock trading free में सीख सकते हैं अब बात करते हैं कि कैसी advertisement के बीना customer को capture करते हैं जैसे मैंने पहले बताया कि नितिन जी एक block स्टार्ट कर रखा था 2009 में तो इनके जो first 1000 customer थे वह वहां से ही आ गए थे इनके आने से पहले stock broker charges बहुत बहुत ज़्यादा होते थे यानि अगर उस time point one percent भी अगर total brokerage charge होता था आप कितनी भी बड़ी trading कर रहे हो यानि कि अगर कोई एक क्रोड की trading कर रहा है तो उसको 10,000 रुपे पैसे देने पड़ते थे broker को trading करने के लिए जो कि बहुत ज़्यादा होती थी इस चीज़ को इन्होंने solve किया और fees रखी सिर्फ 20 रुपे या point one percent जो भी कम हो चाहें आप कितनी भी बड़ी trade कर रहे हो इन्हें उससे कोई मतलब नहीं है इनको 20 रुपे मिल गए पस उसके बाद अब इन्होंने वर्शिटी और G Connect नाम से भी platform launch कर राखे हैं जहां पे आप free में stock market सीख सकते हैं और यह जो इन्होंने platform बनाए हैं knowledge के लिए इससे भी customer काफी attract होते हैं और इनकी service इतनी अच्छी है कि इनकी word of mouth marketing बहुत अच्छी हो रही है इनको कहीं भी ads लगाने की जूत नहीं पड़ रही साथ ही इनके founders को बुलाया जाता है अलग लग जगए interviews के लिए वहां पे इनकी free advertisement हो जाती है इसके बाद इन्होंने December 2018 में एक नया rule लागो किया कि अगर आप अपना एक दिन से ज़्यादा आप stock रखते हैं तो आपको कोई brokerage fees नहीं देने पड़ेगी जिसमें बिना किसी fees के mutual fund में invest करने की आजादी देते हैं पहले अगर आप mutual fund में invest करते थे तो आपको 0.5% से लेकर 2% तक का fees देना पड़ता था mutual fund में invest करने के लिए जो काफी बहुत ज़्यादा हो जाता है इस coin platform से भी ये काफी ज़्यादा viral हो गये थे इन्होंने 60 day challenge शुरू किया था जिसमें अगर आप 60 दिन तक profitable रहते हैं तो आपको एक certificate मिलेगा तो आपकी जो 20 रुपे की जो fees होती है वो भी वापिस दे दी जाएगी और जो certificate आपको मिला है वो आप social media पे share कर सकते हैं और अगर को 60 दिन तक profitable नहीं होता है तो इनको फिर लेकिन इनका रीजन यह है कि IPL वगेरा या TV वगेरा में एड लगाने से न्यू कस्टमर आते हैं और इसका जिरोधा को कोई फाइदा नहीं है क्योंकि नया कस्टमर क्या आपता वो ट्रेडिंग करेगा या नहीं करेगा और अगर वो इन्वेस्ट करता भी है तो बहुत छ ज्यादा का प्रॉफिट किया था लेकिन ये कैसे हुआ जबकि अफ्टोक्स ज्यादा एड्ज करता है और जिरोधा बिल्कुल भी एड्ड नहीं करता फिर भी जिरोधा प्रॉफिट में है और अप लस में इसका की रिजिन बताते है जिरोधा आकाउंट अपन करने के रखते हैं आगे जमा किये जाते हैं कि वहां पर यह ख़र्चा काफी हो जाता है इनकाउंटकि एक करस बदक्त करने से इनके कोई भी डैड्न के पास नहीं आते या यान कि बहुत कम इनके पास डैड्स हो जाते हैं जैसे अपश के अंदर 50 पर चैंट डैड्स हैं एक है आप स्टोक्स के बाकि 50% डेड़ अकाउंट है वो कभी एप्स को भी ओपन नहीं करते यहीं चीज उनके बैलेंस सीट में भी दिखती है कि जिरोधा को ग्यारासो क्रोड का प्रोफिट हुआ और अप स्टोक्स को सतर क्रोड का लोस हुआ क्योंकि अप स्टोक्स हजार रु इस से ले लेते हैं इस तोक्स को एक कस्टमर इelli बियPad के चैनल को सब्सक्राइब ऐसे को इनके करोड़ होता है और इनके दो मेंसे एक अकांट डैड है तो यहनकी सक्ए epoch कर्ने के लिए इनके 4000 रुपए से भी ज्यादा खर्चा आता है दूसरी तरफ जिरोदा को कोई कोश्ट ने लगती और वो प्रोफिटेबल है और अब वो ये प्रोफिट अपनी कंपनी की क्रोथ में लगाएंगे उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू